नमस्कार आप देख रहे हैं सत्य खबर मैं हूँ आपके साथ कंचन भारती शुरूआत करते हैं हर्याना की 5 एहम खबरों के साथ हर्याना में आम आदमी पार्टी पैर पसारने की कोशिश में जूटी है जिस कड़ी में आम आद्मी पार्टी के कारे करताओं ने 200 यूनिट बिजली मुफ्त और 24 घंटे बिजली देने के साथ ही ट्यूवल कनेक्शन ततकार देने की मांग को लेकर प्रदरशन किया इस प्रदरशन का नेतिर्ट्व आम आद्मी पार्टी के इंद्री हलका संयोजक अनिल वर्मा ने किया उन्होंने कहा कि हर्याना में भाजपा सरकार ने जनता के साथ छूटे वाले किये हैं लेकि फिर फिर की दोसों इयुंट पहले फ्रीय औ फ्रियो प्लस दोसों इयुंट पे अमधा रूइट देने का गाझ cheं साथ साल से कर रही तो हरयाना सरका जो बिझली का उत्पादन भी करती है क्षिशन भी अच्छा ट्यूबल कनेक्शन इमीजेट उनको मेंने चाहिए। जब किसान को ट्यूबल कनेक्शन ही नहीं होगा, वो खेती कैसे करे है। क्या किसान चाहते हैं। खेल राज्य मंत्री संदीप सिंग ने सडक दुरगटना में घायल हुए गाउं थाना की महिलाओं और बच्चों से मुलागात की। इस मौके पर खेल मंत्री ने पीडित परिवारों को आर्थिक सहायता देने के लिए 2,00,000 रुपे देने की खोशना की। वहीं दुरगटना में घायलों को 50,000 रुपे देने की घोशना की गई। इसके साथ ही उन्होंने पीडितों को मेडिकल सुवधाओं के लिए भी आशवाशन दिया है। अपनी ही मा की हत्या की कोशिश करने वाले खुक्यात अपराधी दश्रत को जजजर पूलिस ने गरफतार कर लिया है। कुख्यात अपराधी दश्रत जजजर जिले के बरहाना गाउं में रहने वाला है। अपराधी ने 2016 में अपने ही गाउं बरहाना के एक व्यक्ति की हत्या की थी जिसके बाद अपनी मा की हत्या का प्रयास भी किया। पुलिस के टीम ने अपरादी को अवैद हतिया और तीन जिन्दाकार्टू उसके साथ काबू किया है. पुलिस के लिटां पुलिस के लिगा है. कर दो थो चेल्स जा आफ सेराऊके अअबंडा। मोगिन बहुर्स भेड़ की पाफर था है जटुक्पटोरिmiyor ओिझ भेड़्े गांप में एड्यों है करें। युवक का शव मिला है युवक के शरीर में छे गोलियों के निशान पाए गए हैं युवक की पहचान दिल्ली के सभाशनगर के रहने वाले गोतम कोहली के रूप में हुई जो दो दिन से घर से लापता था वहीं युवक के परिजनों ने आरूप लगाया है कि अपरहण के बाद यूवक की हत्या की गई है फिलाल पुलिस ने हत्या का मामरा दर्च कर जाँच शुरू कर दी है जजज़र की कसबा छुचक वास के पास थित एक नेजी स्कोल के माली की अज्याद कारणों के चलते मोथ हो गई मृतक की पहचान विरेंदर के रूप में हुई है विरेंदर जीडी कोईंका स्कूल में बतोर माली के पत पर काम कर रहा था काम करने के दुरान अचानक पेट में दर्द होने से उसे इलाज के लिए भरती करवाया गया लेकिन इलाज के दुरान उसकी मोथ हो गई फिलाल पुलिस ने शव को पोस्ट मोटम करा कर परिजनों को सोप दिया है फिलाल के लिए इतना ही जुड़े रहे सत्य खबर के साथ धन्यवाद